नमस्कार मैं हूँ अर्चित आप देख रहा हैं इंडिन प्राइम नियोज जैसा कि कानपुर देहात के राजपुर ठाना छेत के गाउं छोलापुर में उस समय अफरा तफरी मच गई जब गाउं के पुराने मंदिक का रास्ता बनाने के लिए मिट्टी की खुदाई के दोरान अचानक तीन मिट्टी के घड़े दिखे और घड़ों के अंदर प्राचीन काल के सिक्के दिख गए घड़ों में सिक्के दिखते ही मौके पर काम कर रहे मजदूरों में लोट सी मच गई वही मौके से जेसीवी चालक समेट तीन लोग करीब 73 सिक्के लेकर मौके से भाग निकले जब सिक्के निकलने की सोचना ग्रामीडों को लगी तो गाउं के सैकलो ग्रामीड मौके पर पहुच गए और ऐसे में अफरात तफरी का महल हो गया सोचना पाकर आनन फानन मौके पर पोलिस मोची और मामला सांध कराया वही जानगारी के बाद पोलिस ने जेसीवी चालक समेट तीनों को गिरफतार कर लिया और गिरफतार लोगों से सिक्के बरामत कर पूस्तास में जुड़ गई है वहीं पुलिस ने सिक्के निकलने की सोचना जिले के उच अधिकारियों को दी है और खुदाई में निकलने वाले सिक्के पुलिस ने कबजे में ले लिये है वहीं जिले के अपर पुलिस अधिक्षक ने बताया कि खुदाई में निकलने वाले प्राचीन काल के सिक्के कब्जे में ले लिए गए हैं और जिले के डियम को मामले की सोचना दे दी गई है साथ ही अप पुरा तत विभाग के अधिकारी जांच कर आगे की कारवाही करेंगे में लोग काफी लोग थे अच्छा जी किसकी जगह है पहले किया कुछ वोग रहते थे क्या यहां पर हमारी जगह है हमारे माता-पिता अधिक्षक लोग रहते थे आज की तीन पीड़ी के पहले गुणागे तो फर इस चीच की आपने पुलिस ओ जानकारी थे पुलिस आई यहां पा अगर तो क्या करवाई गी है पुलिस की जानकारी ही तो हम तो दही है एक दूसरी जगह में है हमारे पड़ोस में भगल भाले है इनकी जगह में मतला वह कर ना तो जब इनम होकित देखागा है तो तो अमारी जगह है कि आज सुबह साहे नौ बजी के आसपास थानराजपुर छेतर के छोलापुर गाउं में एक मंदिर को जाने वाली सड़क पर जेसी भी से मिट्टी खुदाई का काम चला था सड़क चौनी करण का काम चला था उसी बीच मिट्टी से एक कच्छा घड़ा जे मिट्टी का घड़ा था वो मिला है उसमें से 73 से के जो चांदी के बताए जा रहा है बरामद हुआ है यो करीब सव साल पुराने बताए जा रहा है इस सम्मंद्ने जिला प्रिशाशन के माद्धम से पुराताति वहाब को सूचना कर दी गई है और अननेमानुशर तरव कि जार।